Hello everyone, welcome to be curious with Gaurav. Friends, आज के इस वीडियो में हम 31 से लेके 50 तक के synonyms को कवर करेंगे। पिछली वीडियो में हमने एक से लेके 30 तक कवर कराया था। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो नीचे Description box में उसका लिंक है और ऊपर आई बटन पर भी आपको दिख रहा होगा, वहाँ से क्लिक करके आप उस वीडियो को ज़रूर देख लें। तो फर्स्ट वर्ड है हमारे पास गेओल। गेओल का सिनोनिम बताना है आपको। ऑप्शंस हैं डेस्टिनेशन, गार्डन, जेल और बर्ड। डेस्टिनेशन का मतलब होता है जहां हमको एक एक निश्चित बिंदु जहां पे हमको जाना होता है, या फिर कोई जैसे मान लीजिए कि आपके लाइफ का डेस्टिनेशन क्या है कि आपको नौकरी पानी है, आपको सक्सेस होना है। डेस्टिनेशन। गार्डन का मतलब पता है, बर्ड का मतलब भी सबको पता है। तो गेउल का मतलब होता है जेल। इसका सिंपली मतलब होगा जेल, राइट फ्रेंड्स। थर्टी टू हमारे पास लूदिंग। लूदिंग का सिनोनिम बताना है आपको। ऑप्शन है warmth, affectation, hatred and affection. तो वार्मथ की मतलब होती है गर्मी, ठीक, वार्म से बना है वार्मथ। अफेक्टेशन का मतलब होता है बनावटी व्यवहार, मतलब जैसा न होना वैसा वास्तव में वैसा नहीं है, लेकिन उसको झूठा प्रतीत करना, मतलब व्यवहार को बनावटी करना। मतलब किसी के प्रति मान लीजिए कोई आपके प्रति शत्रुता की भावना रखता है, लेकिन जब आपसे मिलता है तो वो ऐसा प्रदर्शित करता है कि वो आपका बिल्कुल दोस्त है। तो क्या है ये अफेक्टेशन है, वो बनावटी व्यवहार कर रहा है आपसे, वास्तव में ऐसा आपके साथ उसके रिश्ते नहीं है। अफेक्शन का मतलब स्नेह होता है और हेट्रेड का मतलब होता है घृणा, और लूदिंग का मतलब भी होता है कोई ऐसी वस्तु जो घृणित हो या फिर कोई आ, आ, ऐसा कार्य जो घृणा के घृणा का पात्र हो, उसे हम लूदिंग कहते हैं। तो लूदिंग का सिंपल सा हो जाएगा हेट्रेड। नेक्स्ट थर्टी थ्री हमारे पास है प्रैग्मेटिक। प्रैग्मेटिक का बताना है आपको। ऑप्शंस हैं intelligent, wise, religious and practical. Pragmatic का मतलब होता है फ्रेंड्स, मान लीजिए कोई व्यक्ति है, उससे आप कुछ भी कहें तो तब तक उस बात को विश्वास ना करें जब तक उसको खुद ना देखा हो। किसी के आ, आ, मतलब कि वो प्रैक्टिकल हो, किसी के देखने सुनने से उसको काफ़ी फ़र्क ना पड़ता हो जब तक वो काफ़ी मतलब प्रैक्टिकल व्यक्ति हो। तो प्रैग्मेटिक का मतलब होता है प्रैक्टिकल। इंटेलिजेंट, वाइज, रिलीजियस काफ़ी कॉमन वर्ड्स हैं, तो इस इनको बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो प्रैग्मेटिक का हो जाएगा प्रैक्टिकल, राइट। नोशन, नोशन का सिनोनिम बताना है आपको। ऑप्शंस हैं thought, fact, truth and hypothesis. Notion का मतलब होता है कोई कथन, कोई धारणा, कोई विचार, ठीक।
अब इस हिसाब से आपको बताना है fact, truth, hypothesis and thought. तो इसका हो जाएगा थॉट। थॉट मतलब भी होता है विचार और नोशन मतलब भी होता है धारणा। मतलब मान लीजिए कोई रिलीजियस है, उसके प्रति आपका क्या नोशन है, कैसी धारणा है, ठीक, आप समझ पा रहे होंगे आई होप। और ट्रुथ मतलब सच्चाई है। हाइपोथेसिस का मतलब होता है अनुमान लगाना <clears throat> या फिर कल्पना करना भी हम कह सकते हैं। तो इसका हो जाएगा थॉट, नोशन का। नेक्स्ट वर्ड हमारे पास है थर्टी फाइव। थर्टी फाइव है फ्रेंड्स विवेसियस, एक मिनट, हाँ थर्टी फाइव है विवेसियस। विवेसियस के ऑप्शन है आपके पास poisonous, energetic, tricky and slow. Poisonous का मतलब होता है जहरीला, एनर्जेटिक का मतलब होता है ऊर्जावान, और ट्रिकी का मतलब होता है जो ट्रिक से भरा हो, जो छल से भरा हो कह सकते हैं। स्लो मतलब होता है सुस्त, धीमा। और विवेसियस का मतलब होता है फ्रेंड्स ऐसा व्यक्ति जो खुश मिजाज हो, जो दिलेर हो, उसे विवेसियस कहते हैं, ठीक। तो इसका बेस्ट ऑप्शन यहाँ पे दिख रहा है एनर्जेटिक, हालांकि और कोई दूर दूर तक ऑप्शन इससे मैच नहीं करता है, सिर्फ एनर्जेटिक ही ऐसा एक ऑप्शन है जो विवेसियस के लिए यहाँ पे परफेक्ट है। थर्टी सिक्स है वॉसिफेरस। ऑप्शन है आपके पास violent, loud, secret and truth. बताइए क्या होगा इसका आंसर। वायलेंट, वायलेंट का मतलब समझ रहे हैं, लाउड का मतलब होता है जोर जोर से, वायलेंट का मतलब आक्रामक कह सकते हैं, सीक्रेट एंड ट्रू। और वॉसीफेरस, वॉसीफेरस का मतलब होता है अपने भावनाओं को जोर जोर से शोरगुल के साथ व्यक्त करना, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा, इसका सिंपल सा लाउड इसका सिनोनिम हो जाएगा। ट्रू, सीक्रेट तो इससे कोई इसका दूर दूर तक रिश्ता नहीं है, और वायलेंट इसका होता नहीं है। वॉसीफेरस का मतलब होता है अपनी भावनाओं को मतलब जोर जोर से व्यक्त करना, शोर शोर, शोर मचा मचा के कुछ अपनी बातों को रखना। कोई नहीं सुन रहा है तो क्या करेंगे आप, शोर मचा कर ही बताएंगे। तो इसका हो जाएगा लाउड, वायलेंट नहीं होगा इसका। थर्टी सेवन है फ्रेंड्स फिक्शनल। ऑप्शन है genuine, authentic, fanciful, real. Fictional का मतलब होता है, फिक्शनल का मतलब होता है इमेजिनरी कह सकते, मतलब कल्पना, कल्पना से भरा हुआ कह सकते हैं फिक्शनल। जैसे फिक्शनल स्टोरीज होते हैं, काल्पनिक कथाएं होती हैं। तो इसका क्या हो जाएगा ऑप्शन, जेन्यून, ऑथेंटिक, रियल, तीनों आपस में सिनोनिम है, तो आप ऐसा ही एलिमिनेट कर सकते हैं। और तीनों काफ़ी कॉमन वर्ड्स है तो इनके मीनिंग बताने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। फैंसीफुल इसका सिर्फ और सिर्फ सिनोनिम हो जाएगा। और फैंसीफुल का मतलब भी होता है बनावटी। जैसे आप छोटे जो बच्चों के लिए सीरियल्स आते हैं उनमें स्टोरीज़ वगैरह में देखते हैं काफ़ी क्रिएचर्स होते हैं जो काफ़ी जिसमें बंदर बातें करते हैं, ये सब टाइप का होता है ना, उसे हम फैंसीफुल कहते हैं। वैसा होता नहीं है वास्तव में, वो सिर्फ कल्पनाएँ हैं, तो उसको हम फैंसीफुल कहते हैं। तो फैंसीफुल और फिक्शनल आपस में यहाँ पर सिनोनिम है।
थर्टी एट है ट्राइवियल। ऑप्शन है crucial, significant, vital and ordinary. Trivial का मतलब होता है तुच्छ। जैसे मान लीजिए आप हैं और आपका फ्रेंड है, छोटी छोटी बातों पर अगर आप में झगड़ा हो जाता है तो क्या कह सकते हैं कि ट्राइवियल मैटर्स पे झगड़ा हो गया, मतलब तुच्छ बातों पे जहाँ पे नहीं होना चाहिए था, राइट। तो इसका ऑप्शन यहाँ पे ऑप्शन है crucial, significant, vital and ordinary. Ordinary मतलब ही होता है बिल्कुल सामान्य, ऑर्डिनरी बातों पर झगड़ा हो गया। तो वाइट ट्राइवियल का मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पे, इसका सिनोनिम ऑर्डिनरी हो जाएगा। सिग्निफिकेंट का मतलब होता है महत्वपूर्ण, वाइटल का मतलब भी होता है इंपॉर्टेंट एंड क्रूशियल का मतलब भी होता है इंपॉर्टेंट। क्रूशियल का मतलब मेन पार्ट भी होता है, जैसे क्रूशियल किसी स्टोरी के क्रूशियल पार्ट मतलब उसमें मेन पार्ट वगैरह हम कह सकते हैं। थर्टी नाइन देखते हैं फ्रेंड्स। थर्टी नाइन है इम्प्यूडेंट। इम्प्यूडेंट का मतलब होता है फ्रेंड्स, इम्प्यूडेंट का मतलब हम कह सकते हैं बेशर्म व्यक्ति, राइट। इसके ऑप्शन है vigilant, astute, arrogant and insolent. Vigilant का मतलब होता है सतर्क, एस्ट्यूट का मतलब होता है बुद्धिमान, और बुद्धिमान मतलब जो काफ़ी कुशाग्र व्यक्ति, बुद्धि का व्यक्ति उसे एस्ट्यूट कहते हैं। एरोगेंट का मतलब होता है दम्भी, मतलब काफ़ी कॉमन वर्ड है। और इंसोलेंट का मतलब होता है बदतमीज, बेशर्म। इम्प्यूडेंट का मतलब भी यही होगा। तो इसका मतलब थर्टी नाइन का सिनोनिम आपका ये हो जाएगा, इंसोलेंट। इम्प्यूडेंट का मतलब अनैतिक भी होता है फ्रेंड्स, तो अनैतिक और बेशर्म में कोई खास फर्क है नहीं। पॉम्पस, फोर्टी वर्ड है हमारे पास, वो है पॉम्पस। इसका ऑप्शन है pretentious, supportive, demanding and flashy. Pompous का मतलब होता है फ्रेंड्स जो अपनी बड़ाइयाँ हमेशा करता रहता हो, बड़बोला कह सकते हैं, अपने आप को दूसरों से हमेशा इंपॉर्टेंट बताता रहता है, उसे हम पॉम्पस कहते हैं। ऑप्शन है pretentious, supportive, demanding and flashy. Flashy का मतलब होता है तड़क भड़क वाला, जिस जो काफ़ी कोई चीज़ बहुत ज़्यादा डेकोरेटिव हो तो हम क्या कह सकते हैं ये फ्लैशी है, मतलब तड़क भड़क वाला है। कलरफुल, बहुत ज़्यादा कलरफुल हो, तड़क भड़क हो, तड़क भड़क हो, बहुत ज़्यादा डेकोरेशन हो, उसे हम फ्लैशी कह सकते हैं। ऑप्शन सपोर्टिव का मतलब जो सपोर्ट करे, सहायता वाला हो। डिमांडिंग मतलब जो काफ़ी डिमांड, ऐसे समझ सकते हैं आप। और पॉम्प प्रिटेंशियस का मतलब भी होता है दिखावा करने वाला, जो जैसा है तो नहीं लेकिन क्या कर रहा है, प्रिटेंशन कर रहा है, वैसा होने का, दिखावटी, दिखावा करने वाला। तो इस पॉम्पस का हो जाएगा प्रिटेंशियस। क्या पॉम्पस मतलब भी जो वो खुद तो वैसा नहीं है लेकिन दूसरों, दूसरों से अपने आप को इम्पोर्टेंट बता रहा है, दिखा रहा है, मतलब क्या कर रहा है, जो जैसा है नहीं वैसा होने का वो नाटक कर रहा है, तो वैस उसको हम कह सकते हैं प्रिटेंशियस। फोर्टी वन है इनडिस्क्रिमिनेट। इसके ऑप्शंस हैं undifferentiated, instant, sensible and discreet.
फ्रेंड्स, इनडिस्क्रिम इनडिस्क्रिमिनेट का मतलब होता है, इसको नाउन की तरह भी यूज कर सकते हैं। इसका मतलब होता है ना समझ व्यक्ति, जिसके पास कम बुद्धि हो, थोड़ा उतना बहुत तेज़ दिमाग, तेज़ दिमाग का मतलब ज़्यादा छली कपटी ना हो, लापर, या फिर हम लापरवाह के भी सेंस में ले सकते हैं। डिस्क्रिमिनेट का मतलब होता है अलग करना, मतलब अलग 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 भेदभाव करना। तो इनडिस्क्रिमिनेट वैसे व्यक्ति हो जाएंगे जो ज़्यादा भेदभाव ना कर पाते हों, और ज़्यादा भेदभाव न करने वाले व्यक्ति क्या होते हैं, साधारण होते हैं। साधारण मतलब थोड़ा कम कम समझ रखते हैं, तो उनको हम ना समझ भी कह सकते हैं। और इन और डिफरेंस डिस्क्रिमिनेट का मतलब अंतर करना और इनडिस्क्रिमिनेट का मतलब अंतर न करना होता है। तो वहाँ से हम अनडिफरेंशिएटेड इसका यहाँ पे सिनोनिम ले लेंगे, राइट। और इंस्टेंट का मतलब होगा, होगा तुरंत, सेंसिबल का मतलब होगा जो सें-, जिसके अंदर सेंसेस हो, मतलब, अ, सें-, समझ पाने की क्षमता हो। और डिस्क्रीट का मतलब होता है बुद्धि, डिस्क्रीट का मतलब सावधान होता है, सतर्क होता है, बुद्धिमान भी होता है, ठीक। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका अनडिफरेंशिएटेड। 42 है लिटरल, एक मिनट, 42 फ्रेंड्स है लिटरल। लिटरल के लिए आपको, आपके पास ऑप्शंस हैं verbatim, formal, formal, idealistic and outdated. Literal का मतलब होता है फ्रेंड्स बिल्कुल, uh, मूल, मूल चीज़ होना है, राइट। और, आ, म-, आ, मूल का मतलब कि जैसे कि बिल्कुल, आ, जैसे कि, आ, कोई चीज़ वहाँ से ओरिज-, ओरिजिनेट हुई है, मतलब उसकी उत्पत्ति वहाँ से हुई है, मूल, ऐसे ऐसे समझिए, उसे हम लिटरल कहते हैं, ठीक है। और इसका ऑप्शन है verbatim, formal, idealistic and outdated. Literal का मतलब एक और होता है, लिटरल का मतलब होता है जैसे मान लीजिए कि आपको, अ, इंग्लिश दे दिया गया हो सेंटेंस, उसको ट्रांसलेट करना है हिंदी में, तो आप क्या करेंगे, एक तो जिसके पास इंग्लिश की समझ होगी वो उसका अर्थ समझेगा, फिर उसको लिखेगा उसके हिंदी में, और जिसको कम समझ होगी वो क्या करेगा, हर एक जो पर्टिकुलर वर्ड होगा उसको उसका मीनिंग हिंदी में लिखने लगेगा, तो क्या वो उस, उस सेंटेंस का अर्थ निकाल पाएगा? बिल्कुल नहीं निकाल पाएगा। तो ऐसे ट्रांसलेशन को हम लिटरल ट्रांसलेशन कहते हैं, मतलब वर्ड बाय वर्ड ट्रांसलेशन को। और वर्बेटिम का, वर्बेटिम का मतलब भी होता है वर्ड बाय वर्ड। जैसे कि मान लीजिए, आ, आपसे कोई कुछ कहा और वो बात किसी तीसरे आदमी से कहनी है, तो ब-, जैसे बिल्कुल वो कहा था, जिस जैसे जैसे वैसे आप उससे कह दिए, मतलब वर्ड टू वर्ड, तो उसको हम वर्बेटिम कहते हैं। तो लिटरल और वर्बेटिम दोनों को वर्ड टू वर्ड से हम रिलेट करके यहाँ पे ये इसका सिनोनिम होगा, राइट। आइडियलिस्टिक का मतलब होता है आशावाद, अ, आदर्शवादी। आइडियल का मतलब आदर्श होता है, तो आइडियलिस्टिक का मतलब आदर्शवादी। और आउटडेटेड का मतलब होता है ऐसा चीज़ जो अब प्रचलन में नहीं हो। जैसे छोटी वाली जो नोकिया का फ़ोन आता है, अब उसको कोई यूज करता है? बिल्कुल नहीं करता है। वो क्या हो गया अब, अब वो आउटडेटेड हो गया है, राइट। और फॉर्मल का मतलब औपचारिक होगा।
Intricate, intricate forty third word है हमारे पास। इसके ऑप्शन है puzzling, elusive, complicated and assertive. Guess कीजिए इसका आंसर। फ्रेंड्स, इंट्रिकेट का मतलब होता है कोई चीज़ जो बहुत जटिल हो। जैसे मान लीजिए कि जो पहले के कलाकारियाँ होती थी, कोई कपड़े पे हो गया, कहीं दीवार पे, तो काफ़ी कॉम्प्लेक्स होती थी। मतलब वैसा वैसा डिज़ाइन आज के समय में हाथ से बनाना संभव नहीं, मतलब बहुत डिफ़िकल्ट टास्क है, लेकिन पहले लोग वैसे कर लेते थे। तो क्या है, वो बहुत इंट्रिकेट चीज़ें हैं, बहुत उसमें इंट्रिकेसीज हैं, डिफ़िकल्टीज हैं उसमें, कॉम्प्लिकेट कॉम्प्लिकेटेड है वो, राइट। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा आंसर, इसका हो जाएगा कॉम्प्लिकेटेड, मतलब जो बहुत जटिल हो, राइट। पजलिंग, पजल का मतलब होता है पहेलियाँ कह सकते हैं, जिसके मीनिंग क्लियर ना हो उसको पज़ल कह सकते हैं। पहेलियों में भी थोड़ा सा घुमाव होता है, इतना आसान से सबको समझ में नहीं आते हैं, तो उसको पज़ल कहते हैं। तो इसलिए पजलिंग का मतलब हो जाएगा जो घुमावदार हो। इल्यूजिव, इल्यूजिव का मतलब इल्यूजन से, मतलब भ्रामक से हो जाएगा। और असर्टिव, असर्टिव का मतलब हो जाएगा कॉन्फिडेंट, ऐसे व्यक्ति जो कॉन्फिडेंट है उसको हम असर्टिव बोलते हैं, कॉन्फिडेंट पर्सन को। फोर्टी फोर्थ वर्ड है एक्सपेडिशियसली। एक्सपेडिशियसली का ऑप्शन है आपके पास rudely, gently, meekly and quickly. बताइए जल्दी इसका। एक्सपेडिशियसली का मतलब होता है जल्दीबाजी, राइट। र्यूडली का मतलब होता है, र्यूड का मतलब क्या होता है, र्यूड का मतलब एरोगेंट आप क्या आप कह सकते हैं, जो रूखा व्यवहार रखता है उसे र्यूड कहते हैं। तो र्यूडली का मतलब वो हो जाएगा। जेंटली का मतलब हो जाएगा बिल्कुल प्यार से, राइट। जेंटल का मतलब क्या, जेंटल का मतलब सब भी होता है, तो जेंटली का मतलब सभ्यता से। मान लीजिए कोई पुस्तक रखा है, आप उसको बहुत आराम से उठा रहे हैं, तो क्या कर रहे हैं आप उसे जेंटली उठा रहे हैं, राइट। मीक का मतलब होता है विनीत, तो मीकली का मतलब हो जाएगा विनम्रता से, राइट। क्विक का मतलब होता है जल्दी, तो क्विकली का मतलब जल्दी से, यानी जल्दीबाजी। तो एक्सपेडिशियस का सिनोनिम क्या होगा यहाँ पे, क्विकली होगा। I hope you are getting my points. Forty fifth, idiosyncrasies. Options are demands, needs, ideologies and eccentricities. Idiosyncrasies का मतलब होता है फ्रेंड्स, इसका मतलब होता है विलक्षण होता है एक तरह से। कुछ किसी किसी व्यक्ति में ऐसा ऐसी क्वालिटी होना जो दूसरे में ना हो, उसे हम क्या कह सकते हैं, इडियोसिंक्रेसी बोलते हैं, ठीक है। इसका ऑप्शन है demands, needs, ideologies and eccentricities. Demands का, डिमांड्स, नीड्स एंड आइडियोलॉजीज काफ़ी कॉमन वर्ड्स हैं, तो इनको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। और इसेंट्रिसिटीज़ का मतलब होता है जैसे थोड़ा, इसका मतलब भी होता है थोड़ा सा हटकर, जैसा होना चाहिए वैसा नहीं, थोड़ा सा हटके हो तो उसको क्या बोलते हैं हम, इसेंट्रिसिटीज बोलते हैं, यानी जिसमें थोड़ा सा सनक हो किसी चीज़ को लेके। मान लीजिए किसी आ, कोई बिल्कुल आ, क्या कर रहा है पढ़ने के लिए, आ, लगातार मान लीजिए कि दस दस घंटा लगातार पढ़ ले रहा है तो उसके उस उसमें क्या है, पढ़ाई के प्रति सनक है, उसको हम क्या बोल सकते हैं, इसेंट्रिसिटीज़, क्योंकि नॉर्मल व्यक्ति ऐसा नहीं करते हैं, क्या करते हैं, कुछ देर पढ़ेंगे फिर रेस्ट करेंगे। लेकिन ऐसा जिसके जिसके अंदर बिल्कुल जुनून है, सनकीपन आ गया, उसे हम क्या बोलेंगे, इसेंट्रिसिटीज़ बोलेंगे। या फिर इसको हम ऐसे भी ले सकते हैं, थोड़ा सा नेगेटिव वर्ड में भी ले सकते हैं, जो कि थोड़ा सा जिसके अंदर थोड़ी सी हटकी क्वालिटीज़ हो दूसरे से, उसे हम इसेंट्रिसिटीज़ बोल सकते हैं। इडियोसिंक्रेसीज का मतलब ये वही होता है जिसमें थोड़ा सा विलक्षण हो, ठीक है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट है अप्राइज। अप्राइज का ऑप्शंस है praise, inform, conceal and assess. Apprise का मतलब होता है फ्रेंड्स किसी को कुछ बताना, किसी को कुछ सूचना देना, राइट। प्रेज मतलब प्रशंसा करना, इन्फॉर्म मतलब सूचित करना, कंसील मतलब किसी चीज़ को छुपा कर रखना, और एसेस का मतलब होता है, आप बताइए, एसेस का मतलब होता है आकलन करना। जैसे एग्जाम्स होते हैं ना आपके, असेसमेंट होता है, क्या होता है आपके, आ, आपके आ, ज्ञान का असेसमेंट होता है। तो एसेस सही बना है असेसमेंट, तो एसेस का मतलब हो जाएगा मूल्यांकन करना, राइट। तो अप्राइज, अप्राइज मतलब भी होता है सूचना देना, बतलाना, किसी को किसी चीज़ का इन्फॉर्म करना, तो इसका ऑप्शन बी हो जाएगा correct answer. Forty seventh word है पीरियोडिक। पीरियोडिक के ऑप्शन है infrequent, continuous, occasional and regular. तो पीरियोडिक का क्या हो जाएगा? पीरियोडिक का मतलब एक पीरियड के बाद वो आ, मतलब होता रहा, ऐसा नहीं कि उसमें गैप आ जाए, ठीक है। इनफ्रिक्वेंट का मतलब होता है आ, जो लगातार ना हो। फ्रिक्वेंट का मतलब होता है लगातार, मतलब ऐसे कि फ्रिक्वेंटली मतलब जल्दी जल्दी। और इनफ्रिक्वेंट का मतलब उसमें कोई नियम, नियम ना हो, कभी हो रहा है कभी नहीं, तो उसे हम इनफ्रिक्वेंट कहते हैं। और कंटिन्यूअस का मतलब होता है लगातार, लेकिन यहाँ पे, यहाँ पे आ, कोई ऐसा नहीं है, पीरियोडिक टाइप का यहाँ पे सेंस नहीं है। और ओकेशनल का मतलब कभी कभी, और लेकिन रेगुलर का मतलब क्या है, रेगुलर मतलब एक रेगुलरिटी से पैटर्न फॉलो हो रहा है, तो पीरियोडिक का क्या हो जाएगा, रेगुलर, राइट। I hope इसके मीनिंग को आप समझ पा रहे होंगे, कोई ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। पीरियोडिक का मतलब होता है एक समय अंतराल के बाद रिपीट होना, और रेगुलर का मतलब भी क्या है, अगर कुछ चीज़ एक पीरियड के बाद रिपीट हो रही है तो हम क्या कह सकते हैं कि ये रेगुलर है, राइट। लेकिन कंटिन्यूअस का मतलब लगातार वो चल ही रहा है, ना रुक रहा है ना फिर से चल रहा है, तो उसमें रेगुलरिटी कहाँ से आएगी, कंटिन्यूअस है। जैसे बच्चे स्कूल जाते हैं तो क्या होते हैं, आते हैं जाते हैं फिर घर आते हैं फिर जाते हैं, मतलब रेगुलर ऐसे करते रहते हैं, तो पीरियोडिक यहाँ से कर सकते हैं, लेकिन कंटिन्यूअस का मतलब ऐसा नहीं हुआ। फोर्टी एट है ग्रूसम। ऑप्शन है sullen, hideous, exhausting and insulting. Gruesome का मतलब होता है घृणित, बिल्कुल। और आ, आ, इसका मतलब जघन्य भी होता है, ग्रूसम। जैसे कोई अपराध है, क्या होता है, कोई जघन्य अपराध होता है तो उसे हम ग्रूसम कह सकते हैं, जो घृणा के पात्र हो, राइट। तो उसका क्या हो जाएगा, हिडियस। हिडियस का हिडियस क्राइम, जैसे जघन्य अपराध, ये दोनों आपस में रिलेट हो रहे हैं। और सलेन का मतलब होता है ऐसा व्यक्ति जो चिड़चिड़ा हो, तुनक मिजाज हो, मतलब छोटी छोटी बातों पर चिढ़ जाता है, उसे हम सलेन कहते हैं। एग्जॉस्टिंग का मतलब थका देने वाला, हिडियस का मतलब होता है जघन्य, घृणित, और ग्रूसम का मतलब भी होता है घृणित, राइट। और इंसल्टिंग का मतलब जो इंसल्ट, जो इन बेइज्जती वाला टाइप का हो उसे हम इंसल्टिंग कहेंगे, जैसे इंसल्टिंग रिमार्क्स हो जाएगा। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा फोर्टी एट का हिडियस। और हमारे पास फोर्टी नाइन्थ वर्ड है फ्रेंड्स एबनॉर्मल। एबनॉर्मल का ऑप्शन है अननेचुरल, एग्रेसिव, यूनिक और इनफॉर्मल। एबनॉर्मल का मतलब होता है जो थोड़ा नॉर्मल से हटके हो, और नेचुरल का मतलब, अननेचुरल का मतलब जो, जो नेचुरल से हटके हो, यानी कि जैसा होना चाहिए उससे थोड़ा हटके हो। तो एबनॉर्मल का मतलब वही होगा, अननेचुरल का मतलब भी वही होगा। काफ़ी आसान है ये, एबनॉर्मल का हो जाएगा अननेचुरल। एग्रेसिव का मतलब होता है, एग्रेसिव का मतलब हो जाएगा आप, आपका जैसे कि कोई हिंदी वर्ड अच्छा सा इसके लिए नहीं आ रहा है, लेकिन एग्रेसिव का आप कह सकते हैं कि आक्रामक कह सकते हैं। यूनिक का मतलब जो सबसे अलग हो, और इनफॉर्मल का मतलब कैजुअल। सबसे लास्ट वर्ड है आज का फ्रेंड्स विनल। विनल का मतलब होता है ऐसा व्यक्ति जो पैसे का आदी हो, जो घुसखोर हो, ठीक। विनल का डायरेक्ट मतलब होता है घुसखोर, कोई ऐसा व्यक्ति जो बिना पैसे का कोई काम ना करे, उसे हम विनल बोलते हैं। तो इसका बिल्कुल ऊपर ही ऑप्शन दिख रहा है करप्ट। करप्ट का मतलब है भ्रष्ट आदमी, विनल का मतलब है भ्रष्ट आदमी। कम्प्रहेंसिबल का मतलब जो समझने में आसान हो, जिसको बिल्कुल समझा जा सकता है, उसे कम्प्रहेंसिबल कहते हैं। और लेजिबल का मतलब होता है जिसे पढ़ा जा सके, सुपाठ्य बोलते हैं हिंदी में उसे, जिसको पढ़ना आसान हो, कोई भी पढ़ सके, उसे हम लेजिबल बोलते हैं। फॉरगिवेबल का मतलब जिसे माफ़ करने योग्य हो, राइट। तो आज हमने ट्वेंटी synonyms को कवर किया है इसमें। आई होप आपको सारे समझ में आए होंगे। अगर किसी में भी आपको थोड़ा भी डाउट आ रहा है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप उसे कमेंट करें। इस वीडियो को आप अपने दोस्तों तक शेयर करें, लाइक करें। Thank you friends.